तो हेलो गाइस वेलकम बैक टो अनधर वीडियो और गाइस मैं आप लोगों के लिए लेकर आगया हूँ हाउ टू क्लच एवरी टाइम वीडियो और भाई इससे पहले मैंने एक और वीडियो डाली थी ऐसी और भाई आप लोगों को देखके मज़ा आगया था आप लोगों ने बोला था कि एक और वीडियो ऐसी लेकर आओ तो भाई इस वीडियो में उस वाली वीडियो से भी जादा खतरनाक और इंटेंस कलचीज होने वाले हैं आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलने वाले और भाई बहुत मज़ा आने वाले आपको इस वीडियो में तो भाई वीडियो को एंट तक जरूर देखना तो भाई आप वीडियो को शुरू करते हैं सुक्ष हमारा पहले कलेश चाजाता है पोचिंग की का अब भी जो सामने अलग घर है न भाई वाँ पर पूरी की पूरी एक स्कॉर्ड है तो भाई मैं सोचता हूँ कि या नेड से एक दो बंदों को फोर देता हूँ पर भाई मेरे पस एक भी गिरे नेड नहीं होता है को लग रहा होता है कि मैं धर के भाग रहा हूं इनसे और यह बंदे मुझ पर अंधर रश कर रहे होते हैं इसी चीज़ का मैं फाइदा उठा लेता हूँ और ग्यास देखो भी मैं इनको कैसे मारता हूँ तो भाई अगर आप लोगों नहीं पर नोटिस किया होना तो मैंने हर बार एक अनेक्सपेक्टीड चीज़ की गैस यहाँ पर मैं बंदे के मुझ पर जाके उसको नोक किया मैंने और गैस उसके बाद मैं बंदे के सीधा मुझ पर ही कूद गया और भाई बंदे ने सोचा नहीं होगा कि मैं ऐसा कभी करूँगा अभी जहाँ पे न साइड वाली बिल्डिंग में बंदे होते हैं और वो मुझे पर रश कर रहे होते हैं तो अभी देखना मैं पर कैसे क्लश करता हूँ सुगज अगर आप लोग ने आप अभी ध्यान दिया हो तो मैंने आप ने एटेक्स गिरा दिया था बंदों के आने से पहले ही ताकि अगर बंदे मुझे पर रश करें तो उनके ओटो पिकप की वेई से उनका एम खराब हो जाए और भाई मैं आप एजिली एनिमी को मार दू अब हाला कि एनिमी के ओटो पिकप के काम करने से पहले ही मैंने एनिमी को मार दिया पर गैस आप इस ट्रिक को यूज कर सकते हो अगर एनिमी आपके उपर अंधर रश कर रहें तो आप सीडी में या फिर रास्ते में ना भाई कुछ लूट गिरा सकते हो जिससे कि एनिमी का एम वहाँ पे पूरा का पूरा खराब हो जाए और इन तीनों बंदों को मारने के बाद इनका लाश बंदा भी मैं मार देता हूँ और उसके बाद बन भी फोर अपना complete हो जाता है सो कैसे उसके बाद हमारा next class आ जाता है military base पे और यहाँ पे बंदों ने वेट कर रहोता हूँ और तब भी यहाँ पे एक बंदा आ जाता है एक काम करो ना इस फोदर घर पे लेके जाओ नो अंदर अंदर और कर नहीं पे इस बंदे को पैन कर देता हूँ तब भी इस बंदे का बंदे के टीममेट्स आ जाते हूं और भाई इस बंदे का टीममेट ना बहुत अच्छा खेल ला था तो भाई यहां पर मुझे थोड़ा देख के खेलना पड़ेगा तो सबसे पहले तो मैं यहां पर healing करता हूं और भाई उसके बाद बंदों के उपर थोड़े ग्रिनेड कर देंगे और भाई इहां पर मैं enemy का sound सुन लेता हूं और भाई बंदे की location मेरे को पता होती है तो भाई मैं सीधा नीचे jump लगा देता हूं पर भाई बंदा cover में चले जाता है तब ही उस बंदे का दूसरा टीममेट भी भाई हां पर आ जाता है और भाई यहां पर मेरा my call पर होता है तो भाई बंदा देखो क्या बोल रहा है और भाई इसी के साथ अपना 1v4 यहां पर complete हो जाता है सब्सक्राइब अब जाता है मिल्टा में और कई इस वाली क्लश में आप लोग देखोगे कि आप लोग एक छोटे से पत्थर के cover में भीना बाई पूरी की पूरी score वाइप कर सकते हो आगे एक को ना है आगया आगया तरह पर आगया तरह पर आगया ब्रोकन वोल्स है ओ भाई ओ भाई क्या मारा और भाई इस वाली क्लश के लिए एक लाइक तो बनता है भाई फटेफट से लाइक करो तब तक भाई मैं यह वाली स्कौर्ड भी वाइप कर देता हूं अरे यार भाई यह तो स्वड़ा हैवी सीन हो गया रुख जाओ अभी रिवाइव होते हैं फिर बताते हैं इनको अभी काई यहां पर एनिमीज मुझ पर रश कर देते हैं तो भाई अभी देखना यहां पर मैं कैसे फाइट निकालता हूं अभी मुझे मार द्रूव तो भाई यापके मैं दू बंदो को नॉक कर देता हूं उसके बात भाई मैं थोड़े सब्सक्व कर देता हूं क्योंकि यहाँ पर मेरी हैल्थ लो होती है और अगर लो फिर लूल मथ में ही फायट से बहुत ज़ादा रहेंगे सुक्स अभी मैं चर्च पर आ जाता हूं और यहां पर ना भाई मैं एंगल निकालने का ट्राइ करूंगा बंदों पर अभी यहां पर मैं एनिमीज का टीसरा बंदा भी नौक कर देता हूं पर भाई मैं अभी रश नहीं कर सकता क्योंकि मेरी अभी भी हेल्थ लो है और नीचे वाला बंदा भी तक रिवाइव हो चुका हुगा तो भाई इसलिए मैं पहले तो हील करता हूं और उसके बाद मैं ए होगा मुझे मिल जाता है भाई एक बंदा लेफ्ट में चले जाता है और राइट में बंदा अकेला बच जाता है जिसकी वहीं से मैं इसको नौक डाउन कर देता हूं और भाई इसी के साथ अपना फिफ्थ क्लच भी कम्प्लीट हो जाता है अगर आप लोग को यह वीडियो पसंद आई है ना तो भाई इस वीडियो को लाइक कर देना शेर कर देना अपने दोस्तों के साथ और भाई कमेंट सेक्शन में मेरे को ज़रूर बताना कि तुम्हें इसका नेक्स पार्ट चाहिए या नहीं चाहिए और भाई साथ में मेरे को यह भी बताना कि तुम्हें सबसे बढ़िया क्लच कौन सा लगा इस वीडियो में बाकी यार मैं मिलता हूँ उपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई